अरे यह डॉक्टर है या मॉन बैटम की ग्रैंड डॉक्टर है इतनी इंगलिश मुझे तो कुछ समझ में नहीं आया डॉन्ट वरी मैं आपको सब हिंदी में समझाता हूँ वो लोग आपकी ड्यूटी के बारे में कुछ बोल रहे थे आपकी हिंदी तो बहुत अच्छी है आप हिंदी में इदनी अच्छी बात कर सकते हैं मुझे अभी पता चल रहा है फिर भी मैं आपकी हिंदी टेस्ट करती हूँ क्या मैं एक सवाल पूछो ना चीटी के मू से किसका मुँ हो सकता है क्या हो वो डॉक्टर शानता सिस्टर ये जो चीटी होती है न उसके मुँ से छोटा क्या होता है क्या हो गया डॉक्टर आपको ए भगवान ए चिन्ना सुनो यहाँ क्या मेरे एक सवाल का जवाब दे पाओगे बोलिये न सर ये चीटी है न उसके मुँ से छोटा क्या है मुझे नहीं बता सेर अरे बता की जाओ ना मैं नहीं जानता सेर अरे बहुत छोटा सा सवाल है डॉक्टर आज पूरे दिन सोचे और कल बताईए मुझे बाई बाई अरे चलू क्या पर चीती की मूँ से छुटा ग्या होता है ए डॉक्टर, कैसा लग रहा है ये लूग फादर इन लोग कतर से आ रहे है इसलिए आज मैंने अड्रेस पहनी है अरे, क्या बात है, एकदम कॉर्पोरेट लुक है ज्यादा मत बोलो वाँ इस तरह का ट्रेस पहनने वाला मैं अक्यला ही हूँ ओ, आर्ती चतुरवेदी, नीली मारोय, अमेलिया ये सब क्या है मानना बढ़ेगा, कोई हाथ लगी है नहीं ज्यादा उड मत तुम्हें इस तरह से बुर्श खलिफा में शादी करके फ्लैट मिलना बीवी के साथ मज़े कर पाना मेरे जैसा एक डीसिंट जेंटलमेन तुम्हारा रूममेट होना ये सब किस्मत वालों को मिलता है हाँ, सबकी किस्मत ऐसी नहीं होती ये क्या है एक जैसी पयार की बात है दोनों तरब से लगता है कोई लव का चक्कर है तुरा इसे क्या हो गया है जरूर कॉछ होने बाला है जरा सुन बशीर चीटी के मुझे चोटा क्या होता है क्या तो मैं पता है है तो बता ना जानोगी क्या दिल की हालत, तीर चला है इश्क इवादत, रंग भरे है जीमन में, यही होता है मुहबट में तो फाइनली तुझे किसी से प्यार हो गया है कुछ बोल नहीं सकता हूँ लेकिन रोज की काटों में फूल जैसी एक लड़की, खिल खिल आती है, तो दिल में कुछ होता है तु इतने बड़ बड़े लोगों का इलाज करता है, फिर यह प्यार की बीमारी की इलाज करने में क्या दिक्कत? अगर एक तरीके से सोचा जाए, तो थोड़ा मुश्किल है ना एनिवे, आल दी बेस्ट यार वैसे शादी करने के बाद जब तु प्रॉब्लम में फशेगा ना, तो मेरे दिल को थोड़ा चैन भी लेगा, समझा ना, जलता हूँ यहाँ, मैं सही कह रहा हूँ, उजिन मुझे बड़ा जीब सालागा, लेकिन कोई बात नहीं, इस पट रहता है तड़ाइं, गुड मॉर्निंग लक्ष्मी, गुड मॉर्निंग डॉक्टर, लक्ष्मी, कल रात को मुझे नीन नहीं आई, क्या हूँ डॉक्टर, दुबई में भी मच्छर है क्या, नई मच्छर नहीं, चीटिया, जहां देखो, वहां चीटिया है, चीटिया, ओ, ऐसी बा हां, चीटि के मुझ से छोटा मुवाला, कौनसा जीव होता है? वो क्या है? चीटि के मुझ से छोटा, वो जीव होता है, जिसे वो खा रही होती है, अब समझें? तो फिर एक बड़ा सवाल पूछू क्या आप से मैं हाँ पूछो तो बताईए पहाड से भी उचा क्या होता है क्या मैंने हार मान ली तुम ही बताओ उन पहाड़ों पर उगने वाले पेड़ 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 अहां मैंने कुछ सीडीज लाई हैं तुम्हें बहुत पसंता है कि ये फिल्में ओफो यह सब मैं देख चुकी हूँ दॉक्टर फिर भी लक्षमी रख लो नहीं चाहिए दॉक्टर इनमें से हर फिल्म मैंने पांच बार देखी है मृं लक्षमी लाव टू वाच तमिल फिल्म के लिए इनकिर परुथी विर्म आो तमिल फिल्मे होती ही ऐसी है लक्षमी उनुसम्ति यहां भी तमिल फिल्मे होती है नई फिल्म देखने चले क्या ऐसी बात है तो डॉक्टर अगर हम साथ में फिल्म देखने जाएंगे तो फिल्म पर हमारा ध्यान नहीं जाएगा मैं अकेली चली जाती हूं आप रिस्क मत उ से अपना पूरा काम खत्म करके निकलने वाला हूं हम तेरा क्लब में वेट करेंगे जितनी जल्दी हो सकते आ जाना ओकी-ओकी मैं आ जाओंगा बाइए हेलो डॉक्टर अरुन स्पीकिंग अरुन बेटा मैं हूं वेनु भाई बोल रहा हूं आजकल तुमारी कोई ख़बर नहीं मिल रही है कहा हो हाँ वेनु भाई मैं थोड़ा बिज़ी था कल गली के कमरे में बुर्ज खलीपा बिल्डिंग की चर्चा हो रही थी हम लोगों ने ते यहां आकर दूर से देख लिया है लेकिन पास जाने का नहीं हो पाया बेटा तुम वहाँ हो यह बताता हूँ तो कुसी को भरोसा नहीं होता अगर तुम वही ठहरे हो तो मैं काम करता हूँ चार लोगों को लाकर मिलवा देता हूँ कम से कम इने भरोसा तो हो जाएगा बिना ऐसा किये मैं जाऊंगा नहीं आसे वेनु भाई अभी आप कहां पर है अरे मैं उस बिल्डिंग के नीचे खड़ाओ बिटा तुम तो अभी कमरे में ही हो ना एक काम करो सिक्यूर्टी को बोल दो कम से कम हम लोग अंदर तो आप है अरे वेनु भाई अभी मैं हॉस्पिटल में हूँ अरे रे रे तो तुम यह पर नहीं हो क्या नहीं पर आने से पहले फोन करना चाहिए था ना अरे तो फिर यह तुमारी माने जो भेजा है पाप और आमके अचार इन सबका में क्या करूंगा बेटा उसे विनु भाई आप रख लो और आपकी कमरे में हैं उसे बाट दो आप कुछ गलत मत समझना हॉस कोई बात नहीं डॉक्टर की तकलीफ में समझता हूँ ठीक है ना चलो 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 करें डॉक्टर है बिसी रहता है किसी ने किसी मरीज को देखने में चले फिर कभी आजाएंगे देख लीजेगा आप लोगगगगगगगगग गुण बाणिंग डीदी अरे माया तुम्हारा तो कोई अता पता ही नहीं है वैसे बिना किसी काम के तो तुम आती नहीं हो बताओ क्या बात है ऐसा कोई काम नहीं है बस आपसे मिलने का मन किया तो वहां से फ्लाइट पकड़कर सीधीय आ गई नाइस वैसे तुम्हारी ज् लाइसेंस का काम हो चुका है दिदी आपको याद है अब उस लेडिस कॉंसिलर से मिली थे शी रियली हल्फुल गुद मॉनिंग दिदी अरून कम हाई दस डॉक्टर अरून कुमार मैं जूनियर और यह है माया मेरी कजिन की बेठी बेसिकली शीज फ्रम यूके साटर्ट अ अरे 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 इतना पर्सनल मत लो ना यह देखो शीज अंगीजट पैरिस से इसका फियांसे दीपक बहुत जल्दी यहां आने वाला है यह यह भी चांस हाथ से गया मेरी मां हमेशा कहती थी अगर दंदुरूस पोता-पोती चाहिए तो अच्छी लड़की से शादी कर लो अब मैं क्या करूं फ्रांस के लड़कों ने मुझे हरा दिया अगर तुम्हें चाहिए तो मैं तुम्हें एक आफर देती माया जो पुटिक ओपेन करने वाली है उसके लिए अगर तुम कस्ट्रमा लाकर देते हो ना उसमें से एक अच्छी हाइट वाली लड़की त दीदी आपने कहा तो मुझे मानना ही पड़ेगा तो आल दे बेस माया बाई दीदी सी यू बाई